यहाँ पे हमें दिया गया है कि quadrilateral के जो तीन एंगल है वो है 65 degree, 55 degree and 130 degree तो हमें इस quadrilateral का जो fourth angle है वो find out करना है तो देखे यहाँ पे मैं जो fourth angle है जिसको पूछा गया है उसको let कर लेता हूँ let the fourth angle let the fourth angle it is equal to x कि माल दीजी जो fourth angle है वो क्या होगा x होगा ठीक है जो given angles है वो क्या है तो यहाँ पे given angles of quadrilateral given angles of quadrilateral मैं यह write कर लेता हूँ तो यह है हमारे पास 65 degree, दूसरा है 55 degree और तीसरा है 130 degree ठीक है और हमें पता है कि जो quadrilateral है ना उसके चारों angles का जो sum होता है वो होता है 360 degree तो इन सब को मैं क्या कर लेता हूँ एड कर लेता हूँ यहाँ पे जिससे कि मेरे पास x की value आ जाएगी तो मैं इधर write कर लेता हूँ x plus 65 degree and plus में 55 degree plus 130 degree it is equal to 360 degree इन चारों का sum 360 degree होगा इधर मैं write कर लोगा कि क्यों होगा यह क्योंकि यह है angle sum property of quadrilateral ठीक है angle sum property of quadrilateral क्या होता है कि उसके चारों angles का sum होता है 360 degree अब देखिए यहाँ पे इन सब को मैं क्या कर लेता हूँ यहाँ पे add कर लेता हूँ तो add करके यह आ जाएगा 250 degree कितना आएगा 250 degree and it is equal to 360 degree तो x की value निकाल लेंगे इसको transpose कर देंगे अधर हम तो 360 degree में से minus कर लेंगे 250 degree x is equal to आ जाएगा यहाँ पे 110 degree तो इस quadrilateral का जो यहाँ पे fourth angle होगा वो होगा 110 degree